हेलो दोस्तों and welcome back to our channel. आज के इस वीडियो में जैसे कि आपको पता है हम पढ़ने वाले हैं उपसर्गजन्य व्याधियों के बारे में। इसको मॉडर्न में हम Communicable Diseases से रिलेट करते हैं। The definition of communicable diseases is कि communicable diseases is an illness caused by an infectious agents और its toxins that occurs through the direct or indirect transmission from an infected individual or by an animal vector or the inanimate environment to a susceptible animal or human host. Alright, तो ये है Communicable Disease की डेफिनेशन। दोस्तों अब जानते हैं Ayurveda के अनुसार उपसर्गजन्य व्याधियों का सामान्य परिचय। तो दोस्तों जिन रोगों का ज्वरादि से पीड़ित रोगियों से अन्य व्यक्तियों में संक्रमण हो जाता है उन्हें हम upsargjanya vyadhiyaan कहते हैं, कहते हैं। और इसका पर्याय क्या है? औपसर्गिक व संक्रामक रोग। दोस्तों अब हम देखेंगे उपसर्गज व्याधियों के हेतु निदान अथवा कारण। तो प्रसंगात गात्र संस्पर्शात निश्वास उत्साह भोजनात् सहशय्या आसनाच्च अपि वस्त्र माल्यान अनुलेपनात्। यह है श्लोक सुश्रुत संहिता निदान स्थान के पांचवें अध्याय का बत्तीसवां श्लोक। दोस्तों इन निदानों का वर्णन आगे करते हुए इससे पहले हम देखेंगे upsargjanya vyadhiyon ke bhed। दोस्तों उपसर्गज रोगों के कारण दृष्टि से दो भेद होते हैं, संसर्गज रोग व आकस्मिक रोग। संसर्गज रोग वह होते हैं जिनमें रोगी के साथ स्पर्श, जिनमें संक्रमण का कारण होता है, वो होते हैं संसर्गज रोग, जैसे कि उपदंश, फिरंग, कुष्ठ या पूह में। अब दोस्तों इसमें कुछ रोगों में श्वास, छींक, झूठा खाने आदि से भी संक्रमण हो जाता है, जबकि आकस्मिक रोग वो संसर्ग के बिना ही पूर्वकृत कर्मों का विपाक होने पर हो जाते हैं, या फिर जनपद ध्वंस में दूषित जल, वायु अकस्मात ही स्वस्थ व्यक्तियों पर आक्रमण कर उन्हें रोगी बना देते हैं। दोस्तों यहाँ पर एक नोट हम इंगित करना चाहेंगे कि मॉडर्न इन्वेस्टिगेशन से भी यह प्रमाणित हो गया है कि संक्रामक रोगों की उत्पत्ति व प्रसार के हेतु विभिन्न प्रकार के सूक्ष्म जीवाणु हैं जो वायु, जल और खाद्य पेय पदार्थों के द्वारा मनुष्य शरीर में जाकर रोग करते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे उपसर्गज व्याधियों के निदान। तो पहला है मैथुन करना या लंबे समय तक एक साथ रहना। सेकंड है एक रोगी के शरीर अवयवों को दूसरे शरीर के अवयवों के संपर्क में आना। थर्ड है निश्वास। फोर्थ एक साथ बैठकर जूठा खाना या फिर एक साथ सोना, एक ही स्थान पर इकट्ठे बैठना। और लास्ट है एक दूसरे के वस्त्र या माला आदि पहनना। दोस्तों तो यह हैं उपसर्गज व्याधियों के हेतु व कारण। अब दोस्तों नेक्स्ट स्लाइड में हम देखने वाले हैं कि इन निदानों से होने वाली upsargjanya vyadhiyaan. तो सुश्रुत स्थान का के निदान स्थान में पांचवें अध्याय का तैंतीसवां श्लोक है, कुष्ठम ज्वरश्च शोषश्च नेत्र अभिसंध एव च औपसर्गिक रोगाश्च संक्रामन्ति नरा अन्नरम। दोस्तों निदान सेवन से कुष्ठ, ज्वर, शोष व नेत्र अभिसंध नाम के रोग हो जाते हैं। दोस्तों, अब हम बताएंगे कॉमन उपसर्जन्य व्याधियों के बारे में। पहला है रोमांतिका मतलब कि मीजल्स। सेकंड मसूरिका, जिसे हम मॉडर्न में स्मॉल पॉक्स से रिलेट करते हैं। थर्ड है उपदंश मतलब कि सेक्सुअल डिजीजेज या वेनरल डिजीजेज। फोर्थ है फिरंग मतलब कि सिफिलिस। तो ये हैं उपसर्जन्य व्याधियाँ। तो दोस्तों, इसी के साथ आपका उपसर्जन्य व्याधियों का टॉपिक ख़त्म होता है। Thank you so much for watching this guys and please do like, share and subscribe to our channel DentalnAyurveda. Thank you so much for watching.